नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, अगर आप एक नए business के startup करने के बारे में सोच रहे हैं, किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस में डील करने के बारे में सोच रहे हैं, तो आपको बहुत सारे ऐसे महत्वपूर्ण पहलू हैं जिन पर ध्यान देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हम बात करेंगे कि एक नया business आप सेटअप करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी है। सबसे पहली बात, जिस प्रोडक्ट या जिस सर्विस में आप डील करना चाहते हैं वो किस कैटेगरी में आता है। मतलब वो प्रोडक्ट नेसेसरी गुड्स में आता है, ज़रूरत की चीज़ों में आता है, या लग्जरी चीज़ों में आता है, या पेरिशेबल गुड्स में आता है जो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, जैसे फल, सब्जी, दूध, इस तरह के जो प्रोडक्ट्स हैं जो पेरिशेबल गुड्स होते हैं। लग्जरी मतलब हम बात करते हैं कॉस्मेटिक्स की, हम बात करते हैं हाई एंड फर्नीचर्स की, हम बात करते हैं लग्जरी बेस्ड प्रोडक्ट्स की, ठीक है, या नेसेसिटी जैसे मेडिसिन है, एजुकेशन है, ये भी नेसेसिटी में भी आती हैं और लग्जरी में भी आती हैं। फाइन। या हम सर्विसेज की बात करते हैं कि किस तरह की सर्विसेज में आप डील करना चाहते हैं। मतलब कुछ सर्विसेज ऐसी होती हैं जिसके बिना कंज्यूमर कुछ घंटे भी नहीं रुक सकता, जैसे ऑक्सीजन सप्लाई की एक सर्विस है, वहाँ पर वेरिएशन नहीं हो सकता कि आप टाइम ले लें, फाइन। लेकिन बहुत सारी सर्विसेज ऐसी है जिसमें टाइम डिले हो सकता है। जैसे मान लीजिए कि कुछ इस तरह की सर्विसेज हैं जिसमें वो कंज्यूमर एक महीना दो महीना वेट भी कर सकता है। तो डिपेंड करता है कि आप किस तरह के प्रोडक्ट या किस तरह की सर्विसेज में डील करते हैं। दूसरा, जिस प्रोडक्ट का या सर्विस का आप काम करना शुरू करना चाहते हैं उसका प्राइस टिकट क्या है। कई प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जिसका प्राइस टिकट एक दो रुपये से लेकर सौ डेढ़ सौ रुपये तक होता है, या आपका प्राइस टिकट सौ रुपये से लेकर नौ सौ निन्यानवे हज़ार रुपये तक होता है, या आपका प्राइस टिकट हज़ार रुपये से शुरू होकर दस हज़ार के प्राइस रेंज में होता है, या आपका प्राइस टिकट दस हज़ार से लेकर नब्बे हज़ार के प्राइस रेंज में होता है, या आपका प्राइस लाखों से शुरू होता है जो पचास लाख रुपए तक जाता है। तो आपको ये देखना है कि आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विस का प्राइस टिकट क्या है, किस प्राइस वॉल्यूम को लेकर, किस प्राइस वैल्यू को लेकर आप कंज्यूमर से डील करने वाले हैं। जिस तरह का प्राइस टिकट होगा उसी तरह के आपके कंज्यूमर भी होने वाले हैं। दूसरा, उस प्रोडक्ट या सर्विस में आपको कितना प्रॉफिट ऑफ मार्जिन होने वाला है। बहुत सारे बिजनेसेस जो होते हैं ना, वो इतनी कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री के पार्ट होते हैं जिसमें आपका प्रॉफिट मार्जिन एक डेढ़ परसेंट से लेकर दो तीन चार पाँच परसेंट तक होता है, जिसको हम एक अच्छा business मॉडल भी कहते हैं। पर डिपेंड करता है आपका सेल्स का वॉल्यूम क्या होगा। तो अभी मैं प्रॉफिट मार्जिन की बात कर रहा हूँ। बहुत सारे business इस तरह के हैं जिसमें दस परसेंट से लेकर बीस पच्चीस परसेंट तक का मार्जिन होता है, और कुछ प्रोडक्ट्स जो लग्जरी लाइफ के ऊपर डिपेंड करते हैं, लग्जरी के ऊपर डिपेंड करते हैं, उसमें प्रॉफिट मार्जिन पच्चीस परसेंट से लेकर सौ परसेंट तक भी होता है। और बहुत सारे बिजनेसेस में प्रॉफिट मार्जिन हंड्रेड परसेंट, two hundred percent, three hundred percent, five hundred percent तक भी होता है। यही बात करते हैं कि उस प्रोडक्ट या सर्विस जिसमें आप डील करना चाहते हैं उसका पेमेंट शेड्यूल क्या होगा। फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान रखिएगा, बहुत सारे बिजनेसेस में पेमेंट शेड्यूल हंड्रेड परसेंट कैश होता है, मतलब वहां पर आपको इंस्टेंट मनी मिलती है, मनी रोटेशन के लिए आपको अपना पैसा इन्वेस्ट नहीं करना पड़ता। कुछ बिजनेसेस में आपका जो पेमेंट शेड्यूल होता है वो एडवांस होता है, मतलब आपको वो प्रोडक्ट या सर्विस जो देने, देना आप कंज्यूमर को चाहते हैं उसमें एडवांस पेमेंट होती है। और कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जिसमें क्रेडिट होता है, और ये क्रेडिट सात दिन से लेकर तीस दिन के बीच में भी हो सकता है। और कुछ बिजनेसेस में जो क्रेडिट होता है उसका क्रेडिट टाइम बहुत बड़ा होता है, जैसे वो क्रेडिट टाइम होता है वन मंथ टू थ्री मंथ। तो ये डिपेंड करता है कि जिस प्रोडक्ट या सर्विस में आप डील करना चाहते हैं उसका प्रोडक्ट का नाम या प्रोडक्ट की क्वालिटी, जिस प्रोडक्ट या सर्विस में आप डील करना चाहते हैं उसका पेमेंट शेड्यूल क्या है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके business में। इसके अलावा उस business की ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या है। फ्रेंड्स, ऑपरेटिंग कॉस्ट का मतलब है उस business को चलाने में कौन-कौन से खर्चे आपको करने पड़ते हैं। और ये ऑपरेटिंग कॉस्ट भी दो तरह की है, एक फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट और एक वेरिएबल ऑपरेटिंग कॉस्ट। फिक्स्ड, मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल के रूप में आपको बता देता हूँ। फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट वो होती है कि आपका business हो या ना हो, सेल हो या ना हो, प्रोडक्शन हो या ना हो, सर्विस आप प्रोवाइड करें या ना करें, आपकी कॉस्ट फिक्स रहने वाली है। जैसे आपका रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, स्टाफ सैलरी, ये लगभग एक फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट ऐसी है जो आपको हमेशा बियर करनी पड़ेगी। दूसरी जो कॉस्ट है वो है वेरिएबल, मतलब आप प्रोडक्शन करेंगे तो आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट आएगी, उसको वेरिएबल कॉस्ट कहते हैं। जैसे मार्केटिंग कॉस्ट है, एडवर्टीजमेंट कॉस्ट है, प्रमोशनल कॉस्ट है, ये वेरिएबल कॉस्ट हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना करना चाहते हैं या कितना घटाना चाहते हैं। ये भी हमें देखना होगा कि जिस प्रोडक्ट या सर्विस में हम डील करने जा रहे हैं उसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट में किस तरह की कॉस्ट ज़्यादा है। कई बिजनेसेस में ऑपरेटिंग कॉस्ट में फिक्स कॉस्ट बहुत बड़ी होती है। मान लीजिए आप शोरूम बनाते हैं तो शोरूम में जो ह्यूज ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो है उसका रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, स्टाफ सैलरी। ये आपको देखना है कि आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या होने वाली है उस business को लेकर। अब नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है जिस पर आपको बहुत अच्छे तरीके से ध्यान देना है वो देखना है कि जिस प्रोडक्ट या सर्विस में आप डील करने जा रहे हैं उसमें सेल्स का वॉल्यूम क्या होने वाला है। जैसे बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिसका प्राइस टैग तो बहुत बड़ा है, प्राइस टिकट बहुत बड़ा है, लेकिन उसके बाद भी सेल्स वॉल्यूम बहुत कम है, है ना। आपका, आपको ये भी देखना है कि जिस कंज्यूमर के साथ आप डील कर रहे हैं उसमें वो सेल्स वॉल्यूम में क्वांटिटी कितनी जाती है। जैसे कई बार मैं बात करता हूँ, आप बी टू बी प्रोडक्ट बनाते हैं, मतलब ऐसा प्रोडक्ट जो किसी ना किसी सब इंडस्ट्री में यूज़ होता है, तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि एक तो आपके जो ऑर्डर्स हैं वो रेगुलर रहने वाले हैं, लगातार चलने वाले हैं, और जो वॉल्यूम ऑफ सेल होगा वो भी ज़्यादा होगा, मतलब आप होलसेल में डील करेंगे, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है B E P. B E P stands for break even point. आप जो business करने जा रहे हैं ना उसकी एक ऑपरेटिंग कॉस्ट है, आप जो प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं उसका एक सेलिंग प्राइस है, और सेलिंग प्राइस में मिलने वाला एक आपको मार्जिन है जिसको हम प्रॉफिट कहते हैं। पर प्रॉफिट केवल आपको तभी होगा जब आप अपनी ऑपरेटिंग कॉस्ट को पूरा कर लेंगे। मतलब ब्रेक इवन पॉइंट का मतलब है नो प्रॉफिट और नो लॉस, मतलब आप इतनी सेल्स वॉल्यूम जनरेट कर लें कि आपका प्रॉफिट लॉस इक्वल हो गया, मतलब आप कॉस्ट टू कॉस्ट आ गए। इसको एक एग्जांपल के माध्यम से मैं आपको बताता हूं। मान लीजिए एक प्रोडक्ट की प्राइस वैल्यू एक लाख रुपए है और उसमें जो प्रॉफिट मार्जिन है वो बीस परसेंट है, तो मतलब बीस हज़ार रुपये आपको मिलने वाला प्रॉफिट है। तो मान लीजिए आपका ऑपरेटिंग कॉस्ट जो है वो दो लाख रुपए है। आप इस ऑपरेटिंग कॉस्ट को कब कवर कर पाएंगे? एक लाख रुपए सेलिंग प्राइस होने के बाद भी, बीस परसेंट प्रॉफिट मार्जिन होने के बाद भी आपको जो प्रॉफिट मिलता है वो केवल बीस हज़ार रुपये है। इसका मतलब यदि आप पूरे महीने में एक ही सेल कर पाते हैं तो आप एक लाख अस्सी हज़ार रुपये के लॉस में आ जाते हैं। और ब्रेक इवन पॉइंट क्या कहता है कि आप इतना सेल्स वॉल्यूम जनरेट करें कि आपकी दो लाख की कॉस्ट पूरी हो जाए। मतलब जब आप दस गुना सेल करेंगे, मतलब एक लाख गुना में दस, मतलब दस लाख रुपए की जब आप सेल करेंगे और उसका बीस परसेंट मार्जिन आपको होगा, तब आप दो लाख रुपए का ऑपरेटिंग कॉस्ट कवर कर पाएंगे। इसका मतलब यदि दस लाख से ऊपर आप सेल करते हैं तभी आपको प्रॉफिट होने वाला है। ये समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ग्रोथ पॉसिबिलिटी। फ्रेंड्स, कई बिजनेसेस ऐसे हैं जिसमें ग्रोथ पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, मतलब उसमें कंपटीशन लेवल कम है, या ग्रोथ पॉसिबिलिटी का मतलब है वो business एक सिस्टम ओरिएंटेड business है। जब आप एक सिस्टम ओरिएंटेड business करते हैं तो वहाँ ग्रोथ की पॉसिबिलिटीज़ आपके पास ज़्यादा होती हैं, भविष्य में आगे बढ़ने की पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा होती हैं। इसके अलावा आपको ये भी चेक करना है कि उस प्रोडक्ट या सर्विस में कंपटीशन कितना है। फ्रेंड्स, आज बहुत सारी इंडस्ट्री ना अपने जो ग्रोथ के कर्व पे हैं वो बिल्कुल डाउनफॉल पे आ चुका है, मतलब वो इंडस्ट्री लगभग ख़त्म होने वाली है। फिर भी उसके बाद वहाँ पर हज़ारों लाखों लोग कंपटीशन में आपके साथ में हैं। तो आपको देखना है कि क्या वो प्रोडक्ट इस तरह का है जिसमें बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, तो आप उसमें एंटर ना करें। और जब कंपटीशन बहुत ज़्यादा होगा तो आपको जो रेशियो ऑफ प्रॉफिट है बीस परसेंट वो भी नहीं मिलने वाला, क्योंकि कंपटीशन में प्राइस वॉर में बहुत सारे सेलर्स उसी प्रोडक्ट को सस्ते प्राइस रेंज में कम प्रॉफिट मार्जिन में मार्केट में बेचने के लिए तैयार होंगे। तो यहाँ अगर कंपटीशन बहुत ज़्यादा है तो यहाँ आप सेलिंग प्राइस भी नहीं बढ़ा सकते, प्रॉफिट मार्जिन नहीं बढ़ा सकते। केवल और केवल अपनी ऑपरेटिंग कॉस्ट को कम करके ही आप प्रॉफिट वॉल्यूम में आगे बढ़ सकते हैं और अपने कॉम्पिटिटर को हरा सकते हैं। इसके अलावा मार्केट शेयर उस प्रोडक्ट या सर्विस का कितना है। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि एक ही इंडस्ट्री में एक तरह के प्रोडक्ट में बहुत सारे कॉम्पिटिटर होते हैं। बहुत सारे कॉम्पिटिटर होने के बावजूद भी हर कॉम्पिटिटर का एक बड़ा मार्केट शेयर होता है। देखिए, मैं इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से आपको बताता हूँ। मान लीजिए जैसे आप फूड प्रोडक्ट्स में देखते हैं, तो अगर मैं चॉकलेट शेक के बारे में बात करूं तो उस पर कौन कौन है? पतंजलि और डाबर और हमदर्द, ऐसी बहुत सारी कंपनियां चॉकलेट शेक बनाती हैं। लेकिन इसमें कंपटीशन में ना किसका मार्केट शेयर बहुत बड़ा है, मतलब टोटल मार्केट की जो सेल है, मैं कहता हूं पतंजलि ने 70% मार्केट शेयर ऑक्यूपाई कर लिया, बाकी बचा हुआ 10% इनके पास है और 20% इनके पास है। तो हमें ये देखना है कि जिस प्रोडक्ट में आप, जिस इंडस्ट्री में आप जाना चाहते हैं उसका मार्केट शेयर कितना है, और यदि मार्केट शेयर कम है तो समझ लीजिए आपके पास ग्रोथ पॉसिबिलिटीज़ भी ज़्यादा हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा जब भी आप किसी business को स्टार्ट करना चाहते हैं, एज अ startup नई इंडस्ट्री में एंटर करना चाहते हैं, इन बातों को आप ज़रूर ध्यान दें। तो फ्रेंड्स, ये महत्वपूर्ण पहलू हैं जिन पर आपको ध्यान देना है अगर आप एक नए business का सेटअप करना चाहते हैं। लेकिन कई बार केवल फाइनेंस के अभाव में, पैसे ना होने की वजह से आप एक नया business startup नहीं कर पाते। मैंने देखा है बहुत सारे लोगों के पास अच्छी क्वालिफिकेशन है, वो ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, प्रोफेशनल डिग्रीज उनके पास हैं, अच्छा जॉब का एक्सपीरियंस है, उन्होंने अपनी लाइफ में कई साल उस इंडस्ट्री में जिसमें वो business करना चाहते हैं जॉब में निकाले हैं, तो जॉब का अच्छा एक्सपीरियंस है। और कई बार ये भी देखा गया है कि उन लोगों को business का भी अच्छा एक्सपीरियंस है, उन्होंने उस business को किया था, केवल और केवल पूंजी के अभाव में, कैपिटल के अभाव में, फंडिंग के अभाव में वो उस business में या तो फेल हो गए या आगे नहीं बढ़ पाए। तो जॉब एक्सपीरियंस भी आपके पास है, business एक्सपीरियंस भी आपके पास है, आपके पास एक बेहतरीन कम्युनिकेशन स्किल्स हैं। मतलब फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, अगर आप सेल्स में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत बेस्ट होनी चाहिए। प्रोडक्ट को डिफाइन करने के लिए ना, प्रोडक्ट के पीछे नहीं छुपाया था, प्रोडक्ट को सामने करने के बाद साथ साथ आपको अच्छी बेहतरीन कम्युनिकेशन स्किल के ज़रिए अपने क्लाइंट्स को कन्विंस करना होता है। तो बहुत सारे लोग हाईली क्वालिफाइड हैं, अच्छा एक्सपीरियंस है और गुड कम्युनिकेशन है, उसके बावजूद भी केवल फंड्स फंड्स के अभाव में वो अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। तो आज हम बात करते हैं एक ऐसी business अपॉर्चुनिटी के बारे में जहां पर आपके पास अच्छी क्वालिफिकेशन है, अच्छी एजुकेशन है, अच्छा जॉब एक्सपीरियंस है, अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, उसके बावजूद भी केवल और केवल फंड की वजह से आप काम नहीं कर पा रहे हैं। तो वो नई business अपॉर्चुनिटी क्या है? वो अपॉर्चुनिटी है जिसमें आपको किसी भी तरह का कोई इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड नहीं है। मतलब आप 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख, 1 करोड़ लगा के जितना काम करते उतना काम आप बिना इन्वेस्टमेंट के भी कर सकते हैं। दूसरा, जब आपका कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है तो समझ लीजिए आपके पास कोई ऑपरेटिंग कॉस्ट भी आने वाली नहीं है, किसी भी तरह की लाइबिलिटी नहीं होगी, जैसे रेंट है, स्टाफ सैलरी है और बहुत सारे ऐसे ऑपरेटिंग कॉस्ट हैं जो लाइबिलिटी के रूप में हमें हर महीने खर्च करने पड़ते हैं। ये कोई भी लाइबिलिटी आपके पास नहीं होगी। इसके अलावा इनकम पॉसिबिलिटीज़ की बात करूं तो इनकम पॉसिबिलिटीज़ इस बात पर डिपेंड करती हैं कि आप कितनी मेहनत करते हैं। आप आसानी से तीस चालीस हज़ार रुपये से लेकर चार पाँच लाख रुपए पर मंथ कमा सकते हैं। ये ऐसी business अपॉर्चुनिटी है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, हम किसी भी इंडस्ट्री में काम करें, हर इंडस्ट्री की एक टेरिटरी होती है कि हम इतने डिस्टेंस तक काम कर सकते हैं, हम इतने किलोमीटर तक काम कर सकते हैं, या हम एक राज्य में काम कर सकते हैं, या हम एक देश में काम कर सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं वर्क टेरिटरी की बात करूँ तो यू कैन वर्क ग्लोबली, आप ग्लोबल business यहाँ पर कर सकते हैं, आप किसी भी टेरिटरी से बाउंडेड नहीं है। इसके अलावा मोड ऑफ वर्क की बात करूं तो इस business को आप दोनों मोड से कर सकते हैं, मतलब आप इस business को ऑफलाइन भी कर सकते हैं और आप business को ऑनलाइन भी कर सकते हैं। आप जानना चाहते हैं क्या business अपॉर्चुनिटी है? Definitely you would like to know कि what kind of opportunity is there, कि जहां पर हमारी कोई इन्वेस्टमेंट ना लगे, लाइबिलिटी ना हो, इनकम पॉसिबिलिटी तीस चालीस हज़ार से चार पाँच लाख रुपए महीने तक हो, और वर्क टेरिटरी हम ग्लोबल जाएं, मतलब किसी भी स्टेट, किसी भी बाउंड्री से हम बाउंडेड ना हो।
वर्क मोड की बात करूं तो चाहे आप इस business को ऑफलाइन करें या ऑनलाइन करें। तो आइए समझते हैं कि वो कौन सी business अपॉर्चुनिटी है जिसमें आप बिना Investment के बहुत आसानी से बिना लाइबिलिटी के तीस चालीस हज़ार रुपये से लेकर चार पाँच लाख रुपए प्रति माह तक कमा सकते हैं। वो business अपॉर्चुनिटी है स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन के business की। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि वो क्या business है। ये जो business है वो स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन का business है। आप यहाँ देख पा रहे हैं मेटास लाइफस्टाइल के स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन से रिलेटेड बहुत सारे बड़े-बड़े शोरूम्स बने हुए हैं, सेटअप बना हुआ है, ऑपरेटिंग कॉस्ट लगी हुई है, डिस्प्ले बने हुए हैं, fixed and variable operating cost company already pay कर रही है। आपको तो केवल इस कंपनी के एसोसिएट पार्टनर बनना है। देखिए ये हमारा शोरूम है Metas lifestyle stainless steel modular kitchen का business. फ्रेंड्स, जब हम stainless steel modular kitchen business की बात करते हैं तो ये नॉन कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री है, ये लग्जरी से बेस्ड इंडस्ट्री है, ये हाईली प्राइस टिकट से बेस्ड इंडस्ट्री है। यहाँ पर हमारा प्रोडक्ट दो तीन लाख रुपए से शुरू होता है और चालीस पचास लाख तक का हम लोग यहाँ पर प्रोडक्ट बनाते हैं। तो ये इंडस्ट्री क्या है? स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन का business. आप हमारे एसोसिएट पार्टनर बनके आसानी से इस इंडस्ट्री में हमारे साथ मिलकर काम कर सकते हैं। अब आपको करना क्या होगा, आप व्हाट्सएप करेंगे आपका नाम, यहाँ पर स्क्रीन पर आपको वो नंबर दिया हुआ है, आप यहाँ पर व्हाट्सएप करेंगे आपका नाम, और जैसे ही आप अपना नाम व्हाट्सएप करेंगे आपको ऑटोमेटेड सारे आंसर्स मिल जाएंगे। आपको एक मैसेज आएगा जिस मैसेज में पूरी इंफॉर्मेशन दी होगी कि क्या मेटास लाइफस्टाइल है, कैसे हमारे साथ काम करना है, कैसे आपके पास business की लीड आएंगी। फ्रेंड्स, हमारे business सेटअप में सब कुछ रेडी है, ज़रूरत है तो केवल आपके साथ की। आप हमारे साथ आएँ। आपके एरिया में बहुत सारे नए मकान बन रहे हैं, घर बन रहे हैं, कोठी बन रही हैं, फार्म हाउसेस बन रहे हैं, बंगलोज बन रहे हैं या उनका रिनोवेशन हो रहा है। आपको आपके जोन में से उन क्लाइंट्स के नंबर, उनकी रिक्वायरमेंट पूछने के बाद हमारे साथ शेयर करने हैं और हमारी कंपनी की सेल्स टीम उन क्लाइंट से बात करेगी, डील करेगी और अगर डील होती है तो आपका सेल्स इंसेंटिव या सेल्स कमीशन आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। इसके लिए मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि इस नंबर पर कॉल ना करें, बहुत सारे लोग कॉल करते हैं। आपको क्या करना है, व्हाट्सएप करना है आपका नाम और सारी इन्फॉर्मेशन आपको व्हाट्सएप के माध्यम से पहुंच जाएगी। ज़रूरत है तो उस इन्फॉर्मेशन को सही तरीके से फॉलो करने की, और ये मान के फॉलो कीजिएगा कि अगर आप दस बीस पचास लाख रुपए लगाकर एक शोरूम बनाते तो किस तरह से मेहनत करके हर एक चीज़ को सीखते और समझते। इसीलिए व्हाट्सएप करें आपका नाम और सारी इन्फॉर्मेशन व्हाट्सएप के माध्यम से आप तक पहुंच जाएगी। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।